नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Explain 4U में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं class 10th NCERT book का प्रश्नावली 10.1, जो कि आपके अध्याय 10 से लिया गया है, जो कि वृत्त है। ये class 10th के गणित का अध्याय है जिसमें आपको वृत्त के बारे में यानी सर्कल के बारे में पढ़ना होता है। यहां पर हम 10.1 के पहले क्वेश्चन से ही शुरुआत कर रहे हैं। पहले क्वेश्चन में आपको पूछा गया है दोस्तों, एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है, मतलब एक वृत्त में अधिकतम कितनी स्पर्श रेखाओं को खींचा जा सकता है। तो चलिए हम बना लेते हैं एक वृत्त और उसमें देखते हैं खींचकर कि हम कितनी स्पर्श रेखाओं को खींच सकते हैं, कितनी स्पर्श रेखाओं को बना सकते हैं। तो आइए चलते हैं वृत्त की ओर। दोस्तों यहां पर हमने बना लिया है एक वृत्त यानी सर्कल। वृत्त जो होता है वो छोटे-छोटे अनंत बिंदुओं से बना होता है, मतलब यहां पर जो बिंदु है ना वो अनंत है, अनगिनत है, इनफाइनाइट पॉइंट से बना हुआ एक सर्कल होता है, एक वृत्त होता है। तो हर एक बिंदु पर हम एक स्पर्श रेखा जरूर खींच सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। मान लेते हैं यहां पर हम एक बिंदु लेते हैं जो कि है P, तो हम एक बिंदु से एक स्पर्श रेखा अवश्य खींच सकते हैं। तो यहां पर हमने एक बिंदु P पर स्पर्श रेखा खींच दी है। क्या हम और स्पर्श रेखा यहां खींच पाएंगे? जी हाँ दोस्तों, अगर एक बिंदु यहां भी ले लिया जाए तो यहां से भी एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, जो कि हम बिंदु Q मान लेते हैं। अब हमें यहां कोई स्पर्श रेखा लेनी है तो यहां भी एक बिंदु पर हम स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, जो कि बिंदु R हो जाएगा या S हो जाएगा। यानी हम जितनी चाहें उतनी स्पर्श रेखाओं को खींच सकते हैं। इसका जवाब है अनंत स्पर्श रेखाएं। तो इसका जवाब है अनंत, अनंत स्पर्श रेखाएं। अनंत मतलब जिनको आप गिन नहीं सकते, जो कि बिल्कुल अनंत है, इनफाइनाइट है, कभी खत्म नहीं होगी। तो यहां पर इसका आंसर है अनंत। उम्मीद करता हूं आप सारी चीजों को अच्छे से समझ गए हो। वृत्त अनंत बिंदुओं से अगर बना है तो हर एक बिंदु पर हम एक स्पर्श रेखा तो खींच ही सकते हैं। तो यहां पर कितनी स्पर्श रेखाएं हो जाएगी? अनंत हो जाएगी। लेकिन एक बात ध्यान रखना, एक बिंदु पर केवल एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। जैसे P पर आपने एक स्पर्श रेखा खींची ना, तो P पर आप कोई दूसरी स्पर्श रेखा आप नहीं खींच सकते। एक बिंदु पर एक ही स्पर्श रेखा। और मेरी बातें समझ में आ रही हो तो लाइक भी करते चलिए। और इस क्वेश्चन का जवाब आपको मिल चुका है, और साथ ही साथ आप नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आइए बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। आप अगर डायग्राम भी बना देंगे तो और ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा जो भी आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसको। अब दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वहां पर आ गए हैं भैया रिक्त स्थान यानी फिल इन द ब्लैंक्स, जहां पर आपको क्वेश्चन पहला दिया हुआ है, रोमन नंबर फर्स्ट वाला क्वेश्चन है ये। किसी वृत्त की अगर स्पर्श रेखा खींची जाए तो यहां पर हम एक स्पर्श रेखा बना देते हैं। मान लेते हैं कोई बिंदु P है, वहां से कोई स्पर्श रेखा जा रही है A से B, यानी AB एक स्पर्श रेखा है जो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है जो कि है P।
तो यहां पर वही पूछा गया था दोस्तों कि किसी वृत्त की जो स्पर्श रेखा होती है वो उसे कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। तो हमें चित्र में दिख रहा है केवल एक ही बिंदु है P, केवल P पर प्रतिच्छेद कर रही है, मतलब एक ही बिंदु है बीच में, एक ही बिंदु पर वो टकरा के निकल के जा रही है, टच करती हुई निकल रही है, लेकिन एक बिंदु से। तो हम यहां पर लिख देंगे एक, केवल एक भी आप लिख सकते हो। ओके, एक स्पर्श रेखा वृत्त को केवल और केवल एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद कर सकती है। अभी थोड़ी देर पहले हमने पहले वाले फर्स्ट वाले क्वेश्चन में भी आपको ये चीज बताई थी कि एक बिंदु पर केवल एक स्पर्श रेखा। मान लेते हैं यहां पर भी एक बिंदु है तो उस पर भी केवल एक ही स्पर्श रेखा, एक बिंदु पर एक स्पर्श रेखा। तो इस तरीके से आप पहले वाले खाली स्थान को याद रख सकते हो। आइए बढ़ते हैं सेकंड वाले की ओर। और, और अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लग रहा है, अगर आपको सबसे हटके वीडियो हमारा लग रहा है तो एक बार कमेंट कर दो, क्योंकि आप सबके लिए बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ती है। अगर आप एक प्यार भरा कमेंट कर दोगे तो हमें और मोटिवेशन मिलेगी ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में जाइए और एक कॉमेंट जरूर से कीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, यानी अगले खाली स्थान की तरफ। आप फटाफट से कमेंट कर दो नीचे, और नए हो ना तो उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को भी दबा देना। अब यहां पर जो अगला खाली स्थान है उसमें पूछा गया है किसी वृत्त के दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को डैश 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 कहते हैं। मतलब दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करे ऐसी रेखा को क्या कहते हैं, उसका यहां पर नाम लिखना है कि उसे डैश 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 कहते हैं। तो आइए इसको चित्र के माध्यम से समझते हैं। सबसे पहले हमने बना लिया है एक वृत्त। इस वृत्त में हम खींचेंगे एक ऐसी रेखा जो दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करे। आइए हमने इसके बीचों बीच से एक रेखा खींच दी जो कि दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है। पहला बिंदु है P जिस पर यह प्रतिच्छेद यानी छेद कर रही है, और दूसरा बिंदु है Q, यानी ये जो रेखा है ये वृत्त के आर पार छेद कर दिया ना इसने, बिल्कुल वृत्त को काटते हुए निकल गई, एकदम छेद कर दिया पूरे के पूरे वृत्त में, इसीलिए इसको छेदक रेखा कहते हैं, जो कि दो बिंदु यानी P और Q पर प्रतिच्छेद करके निकल गई, तो इसको कहते हैं छेदक रेखा। क्या कहते हैं मुन्ना? ये छेद करके चली गई, इसीलिए इसको छेदक रेखा कहते हैं। बोलिए समझ गए? इसे कहते हैं छेदक रेखा। ओके, छेदक रेखा कहते हैं। वृत्त में दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहा जाता है। उम्मीद करता हूं मेरा ये डायग्राम बनाना आपको पसंद आता है। पसंद आता है तो कमेंट में बताना कि हाँ सर पसंद आता है क्या डायग्राम बनाना। ओके, कमेंट में लिखना। अब बढ़ते हैं अगले खाली स्थान की ओर। अब यहां पर जो तीसरे नंबर का खाली स्थान है उसमें कहा गया है कि एक वृत्त की डैश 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 समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती है। मतलब यहां पर नंबर्स का पूछा गया है कि एक वृत्त में कितनी समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती है, वो संख्या यहां पर लिखनी है कि डैश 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 समांतर स्पर्श रेखाएं। आइए बताता हूं समांतर स्पर्श रेखाएं एक वृत्त में कितनी हो सकती है। ध्यान से देखिएगा, हम इस वृत्त में एक स्पर्श रेखा खींचते हैं जो कि एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, जो कि बिंदु है P। इस बिंदु P पर हमने एक स्पर्श रेखा खींच दी। आपको कहा गया है समांतर स्पर्श रेखा, तो यहां पर आप क्या कीजिए, इस रेखा के समांतर एक और रेखा खींचने का कोशिश कीजिए। बिल्कुल खींची जा सकती है। इसके समांतर आप बिल्कुल ऐसे समान अंतर के साथ एक रेखा खींच सकते हो, तो खींच देते हैं। एक बिंदु लेते हैं Q, जो कि वृत्त के निचले ओर पर है। यहां से हमने एक समांतर स्पर्श रेखा खींच दी। सर समांतर का मतलब क्या होता है? समांतर का मतलब होता है समान अंतर के साथ, यानी ये दो रेखाएं आगे चल के कभी मिलेंगी नहीं, एक समान अंतर के साथ बस चलती चली जाएंगी, चलती चली जाएंगी, इसीलिए इन्हें समांतर स्पर्श रेखा कहते हैं। बताइए ऐसे आप कितने खींच सकते हो? केवल और केवल दो ही खींच सकते हो, क्योंकि अगर आप तीसरी खींचने की कोशिश करोगे ना ऐसे, तो वो तो छेदक रेखा हो जाएगी, जो कि दो बिंदु पर टच कर गई, ये तो छेदक रेखा हो जाएगी। इसीलिए आप केवल दो ही ऐसी रेखाएं खींच सकते हो जो कि स्पर्श रेखाएं हो और समांतर भी हो, है ना। तीसरी आप नहीं खींच सकते, ठीक है। इसीलिए यहां पर आंसर होगा दो, कि आप यहां पर दो समांतर स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो। दो से ज्यादा खींचोगे तो छेदक रेखाएं बनने लगेंगी। ओके, उम्मीद करता हूं आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। आप में से कुछ लोग कहेंगे सर ऐसे भी तो दो खींच सकते हैं। जी हाँ, आप ऐसे खींचो या ऐसे, आप केवल दो ही समांतर स्पर्श रेखाएं खींच पाओगे। ओके, तो यहां पर आपके सारे डाउट्स मैंने क्लियर करवा दिए हैं। अब बात आती है चौथे नंबर के खाली स्थान की, जिसमें आपको बोला गया है एक वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को डैश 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 कहते हैं। यानी कि यहां बोला गया है कि एक वृत्त और उसकी स्पर्श रेखा, चलिए स्पर्श रेखा भी बना ही लेते हैं। स्पर्श रेखा क्या होती है? जो कि किसी एक बिंदु यानी बिंदु P पर प्रतिच्छेद होती है, एक बिंदु पर वो वृत्त को प्रतिच्छेद कर निकल जाती है। तो एक वृत्त, ये रहा एक वृत्त और उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु, उभयनिष्ठ बिंदु का मतलब होता है कॉमन बिंदु, कॉमन पॉइंट, जो वृत्त में भी हो और इस स्पर्श रेखा में भी कॉमन हो, दोनों के पास हो। तो दोनों के पास क्या है, ये वाला पॉइंट P है जो एक सर्कल में भी है, मतलब सर्कल बनाओगे उसमें भी टच कर रहा है और इस स्पर्श रेखा में भी देखोगे तो वो P उपस्थित है।
मतलब P एक ऐसा पॉइंट है जो इस रेखा में भी दिख रहा है और इस वृत्त में भी दिख रहा है, दोनों का वो उभयनिष्ठ है, दोनों में वो कॉमन है, है ना, क्योंकि वो दोनों के पास है, इसीलिए इसको कहते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। हिंदी में कहें तो उभयनिष्ठ बिंदु या स्पर्श बिंदु। क्या कहते हैं इसको? स्पर्श बिंदु कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? इसे कहा जाता है स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु कहते हैं इसे। ओके, तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा, एक वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा में जो उभयनिष्ठ बिंदु होता है, जो दोनों में कॉमन होता है, उसी को कहते हैं स्पर्श बिंदु। क्या कहते हैं? स्पर्श बिंदु कहते हैं। ओके, तो यहां पर हमने डायग्राम की मदद से इस चीज को भी बहुत आसानी से समझ लिया है। आइए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उम्मीद करता हूं आपको मजा आ रहा होगा और लाइक रुकने नहीं चाहिए, क्योंकि आपके लिए एक एक डायग्राम बना के समझाना पड़ता है हमको, तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। यहां तक आ गए हो तो लाइक और सब्सक्राइब तो करके ही जाइएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे के क्वेश्चनों की तरफ। अब आ गए हैं भैया ऐसे क्वेश्चन जिन पर कमांड आपका जरूर होना चाहिए, जिनको आप सॉल्व करना सीख ही जाइएगा, क्योंकि ये मेन क्वेश्चंस की कैटेगरी में आते हैं। हालांकि ये एक ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन हमें इसे पूरी तरीके से समझना पड़ेगा, जब भी आप इसको अच्छे से सीख पाओगे। अगर आप इस छोटे क्वेश्चन को नहीं करोगे तो कैसे करोगे? वैसे बड़ा है ये क्वेश्चन। आइए इस क्वेश्चन को पढ़ के देखते हैं। ये खाली स्थान नहीं, ये डायरेक्टली एक क्वेश्चन ही दिया गया है, जिसमें लिखा है पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है, उसके बिंदु P पर एक स्पर्श रेखा खींची है जो कि PQ है। यहां PQ से केंद्र O से एक जाने वाली रेखा बिंदु Q पर इस प्रकार मिल रही है कि जो O से Q तक की दूरी है ना OQ, वो अगर 12 सेंटीमीटर दी है तो PQ की लंबाई आपको बतानी है। अब पढ़ने में तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, लेकिन इसको हम थोड़ा थोड़ा पढ़ के चित्र बनाने का कोशिश जरूर करते हैं। आइए चित्र बनाते हैं और उसके लिए हमें जरूरत पड़ेगी इसकी। आपने पूरे के पूरे लेक्चर में जितने भी वृत्त के डायग्राम देखे वो हमने इसी से बनाए हैं, बस हमने कैमरे को रोक दिया था, कैमरे को पॉज कर दिया था। आइए बनाते हैं इससे। तो यहां पर तैयार हो गया है हमारा वृत्त। अब हम धीरे धीरे क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट करेंगे और डायग्राम बनाएंगे उसके हिसाब से ही। आइए कैसे शुरू करें देखते हैं। यहां लिखा है पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त। तो सबसे पहले हम पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त बना लेते हैं। यहां वृत्त तो बना है, हमने पांच सेंटीमीटर की एक त्रिज्या खींच ली, ओ से लेकर यह P तक एक त्रिज्या खींच ली हमने। P क्यों लिया सर जी? क्योंकि यहां सबसे लास्ट में देखो ना, पर पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है जो कि जिसकी त्रिज्या P पर खत्म हो रही है और P पर एक स्पर्श रेखा PQ खींची गई है। मतलब P से अगर कोई स्पर्श रेखा निकालो तो वो Q पर जाके खत्म हो रही है, PQ।
इस डायग्राम का मतलब यही है। एक जो त्रिज्या है वो P पर बन रही है और स्पर्श रेखा PQ है जो कि एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करके निकल के जा रही है। वो एक बिंदु क्या है? P है। आइए इसको आगे और कंटिन्यू करते हैं। यहां तक तो हम आ गए। केंद्र O से जाने वाली एक रेखा, यानी केंद्र O है इसका, यहां से जाएगी एक रेखा, क्या बोला गया है, यहां से जाएगी एक रेखा जो बिंदु Q पर मिलेगी इस प्रकार कि OQ का दूरी 12 सेंटीमीटर होगा। मतलब केंद्र से Q पर एक ऐसा बिंदु मिलेगा जो कि O से Q तक की दूरी बनाएगा 12 सेंटीमीटर। तो यहां तक की दूरी कितनी है? 12 सेंटीमीटर है O से लेके Q तक का दूरी। केंद्र O से Q तक की जो दूरी है वो 12 सेंटीमीटर है। तो उम्मीद करता हूं डायग्राम भी साथ साथ समझ गए होंगे। अब करना कुछ भी नहीं है, केवल यहां पर लगाना है पाइथागोरस प्रमेय और आपको निकालना है PQ का मान, PQ की लंबाई ज्ञात करनी है। मतलब ये P से लेके Q तक की कितनी लंबाई होगी, ये वाली चीज आपको पता लगानी है। अब अगर आपने प्रमेय 10.1 पढ़ा है, आप इसका हल अगर लिखोगे तो आप प्रमेय 10.1 जरूर पढ़ लीजिएगा। प्रमेय 10.1 हमें कहती है कोई भी स्पर्श रेखा जो होती है ना, वो इस त्रिज्या पर लंब होती है। स्पर्श रेखा और त्रिज्या आपस में लंब होती है, मतलब 90 डिग्री का एंगल बनता है बीच में। एक स्पर्श रेखा और एक त्रिज्या के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है। अब लगेगा पाइथागोरस प्रमेय, क्योंकि 90 डिग्री जहां आ जाए वहां हमारे पाइथागोरस जी का काम पड़ जाता है। ठीक है, अब यहां लगेगा पाइथागोरस प्रमेय। कहां पर पाइथागोरस प्रमेय लगेगा? सर जी यहां लगेगा, त्रिभुज ओ पी क्यू में। कहां लगेगा? त्रिभुज ओ पी क्यू में पाइथागोरस प्रमेय से। कर्ण का वर्ग, कर्ण कहां है? 90 डिग्री के ठीक सामने वाली भुजा, ये जो 12 आप देख रहे हो यही कर्ण है। जो भुजा जो भुजा आड़ी है उसको आधार कहते हैं, मतलब आधार आपका पी क्यू हो गया। और जो भुजा खड़ी है ना उसको बोलते हो लंब, परपेंडिकुलर, जो हमेशा खड़ा होता है उसको लंब कहते हैं, परपेंडिकुलर कहते हैं, लंब कहा जाता है उसको। ओके, तो ये रहा आपका लंब। ओके, अब आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना है। पाइथागोरस प्रमेय कहता है कि कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। ये आप पाइथागोरस प्रमेय से निकाल सकते हैं। अब सारे मान आप लिख लीजिए। कर्ण का वर्ग यानी कर्ण कितना दे रखा है? 12 दे रखा है यहां पर, तो यहां हम 12 का वर्ग लिख देते हैं, बराबर लंब का वर्ग। लंब कितना दे रखा है? लंब का वैल्यू तो नहीं दिख रहा, लेकिन लंब का वैल्यू है, आपने ध्यान नहीं दिया, पांच सेंटीमीटर की त्रिज्या है, मतलब केंद्र बिंदु से परिधि तक का कोई भी बिंदु हो वहां तक जो त्रिज्या है वो पांच सेंटीमीटर थी। आपने त्रिज्या को लिखा ही नहीं डायग्राम में। तो छोटी छोटी चीजें होती है जिनको ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। ये जो त्रिज्या है ना, यानी जो लंब का मान है वो पांच सेंटीमीटर है, तो यहां पर रख देते हैं पांच, और पांच का क्या करना है, स्क्वायर लिखा है तो स्क्वायर करना है, प्लस आधार का वर्ग, आधार का मान है P से लेके Q तक, यानी PQ का स्क्वायर लिख सकते हैं इसको। ओके, आधार है आपका PQ, तो यहां लिख दिया PQ का स्क्वायर। अब इसको फटाफट से सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। कैसे, बारह का स्क्वायर कितना होता है, बारह का वर्ग होता है एक सौ चवालीस, पांच का वर्ग कितना होता है पचम पच्चीस, प्लस पी क्यू का स्क्वायर कितना होता है, सर जी इसका तो पता नहीं, ये तो पी क्यू स्क्वायर ही रहेगा। अब कुछ मत करो, नंबर के पास में नंबर को ले आओ, यहां पर एक सौ चवालीस लिखा हुआ है, प्लस का पच्चीस बराबर के उधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, और बराबर में पी क्यू का स्क्वायर एज इट इज। अब मेरे पास जगह कम है तो इधर सॉल्व करते हैं। आइए, एक सौ चवालीस में से पच्चीस गए तो कितना बचेगा, आप लोग बताओ फटाफट से कमेंट करके कितना बचने वाला है। यहाँ पर एक सौ चवालीस में से पच्चीस जाएगा, एक सौ उन्नीस बचेगा, यानी हम यहाँ लिख सकते हैं कितना, एक सौ उन्नीस, और बराबर में तो चल रहा है पी क्यू का स्क्वायर, यानी पी क्यू स्क्वायर। अब कुछ नहीं करना है, आपको यहां से स्क्वायर हटाना है और बराबर के उधर जो नंबर है उस पर अंडर रूट लग जाता है। तो यहां पर पी क्यू का मान निकालने के लिए आप बराबर के उधर जो एक सौ उन्नीस है वहां पर अंडर रूट लगा देते हो, और यही आपके पी क्यू का मान है। यह आपके पी क्यू की लंबाई निकल के आ गई है अंडर रूट में एक सौ उन्नीस सेंटीमीटर। क्यों सेंटीमीटर? क्योंकि बाकी सारी जो भुजाएं हैं ना, बारह सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर, तो ये भी सेंटीमीटर में ही आएगा। ओके, तो यह आपका आंसर है। आप चाहो तो पूरे क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत मेहनत करना पड़ती है तो लाइक रुकने नहीं चाहिए, लाइक भी करते चलो। और अगर आप यहाँ तक आगे हो तो कमेंट सेक्शन में खाली मत छोड़ना, कमेंट करके ही जाना। अब एक और सवाल बचा है ना, आप लोग कह ही रहे हो एक और सवाल बचा है तो कमेंट कर दो, वो सवाल भी हम करवा ही रहे हैं, टेंशन मत लो। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दोस्तों यहां पर आ जाता है आखिरी सवाल जो कि बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यहां बोला गया है क्वेश्चन नंबर चार में कि एक वृत्त खींचिए, मतलब आपको एक वृत्त बनाना है जिसमें दी गई एक रेखा है। तो यहां पर एक वृत्त है जिसमें दी गई एक रेखा है, हमको साफ साफ दिख रहा है एक वृत्त है और दी गई एक रेखा है। ओके, इतना समझ में आ गया। तो दी गई एक रेखा है ना, उसके समांतर दो ऐसी रेखाएं खींचना है, मतलब ये जो एक रेखा दी हुई है इसके समांतर दो रेखाएं और हमको खींचना है। दो रेखाएं कैसी खींचना है कि उनमें से एक रेखा तो स्पर्श रेखा हो। लीजिए भैया, एक स्पर्श रेखा खींच दी जो कि बिंदु P पर प्रतिच्छेद करती है, एक स्पर्श रेखा हो और दूसरी छेदक रेखा हो। तो आइए इसके समांतर एक छेदक रेखा खींच देते हैं। छेदक रेखा जो दो बिंदुओं पर टच करे। यहां पर एक बिंदु आर पे ये टच कर गई और यहां पर एक बिंदु एस पे ये टच कर गई, और यही आपका आंसर है। ये जो बीच में जो रेखा थी वो दी हुई रेखा थी, दी हुई रेखा, और बाकी की दो रेखाएं आपको बनाना थी। इस दी हुई रेखा के समांतर आपने दो ऐसी रेखाएं खींच दी कि उसमें से पहले वाली रेखा एक स्पर्श रेखा है जो कि केवल एक बिंदु पर टच कर गई, स्पर्श रेखा है, और दूसरी जो रेखा है वो छेदक रेखा है जो कि दो बिंदु पर टच कर गई, इसे छेदक रेखा कहा जाएगा। और ये डायग्राम आप कभी भूलिएगा नहीं कि एक वृत्त दिया है, उसमें एक रेखा पहले से दी हुई है बीच वाली, इस रेखा के समांतर हमने दो ऐसी रेखाएं खींच दी कि इसके साथ समान अंतर पे तो है, बट एक स्पर्श है, स्पर्श रेखा है, और दूसरी छेदक है, यानी छेदक रेखा है। उम्मीद करता हूं ये वृत्त वाला सफर आपको मजेदार लगा होगा। वृत्त के सारे सवाल अब आप खुद से करने लग जाओगे, और कोई सा डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। और हाँ, अगर आपने त्रिकोणमिति के और बाकी सारे वृत्तों से संबंधित सवाल नहीं देखे तो यहाँ पर आप देख सकते हो। क्लास 10th में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन चेक करो, वहां पे सारी चीजें सिखाई हुई है, विलोपन, प्रतिस्थापन, वज्रगुणन, सभी चीजें, सारी चीजों की प्लेलिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप वहां जाके जरूर सीखिएगा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा।